Start with the name of Allah who is the most beneficent and most merciful. Dear students, Assalamu alaikum. आज की इस वीडियो में हम exercise 6.8 क्वेश्चन नंबर टू का सेकंड पार्ट डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन नंबर टू का फ़र्स्ट पार्ट इससे पिछली वीडियो में हमने सॉल्व किया था आ, और उसमें हमने क्या किया था जो हमें गिवन था उसमें आ, उसको हमने ज्योमेट्रिक सीरीज़ में कन्वर्ट करना था। बिकॉज़ हमारे पास जो रेशियो आ रही थी वो सेम नहीं आ रही थी इसलिए हमें ज्योमेट्रिक सीरीज़ में कन्वर्ट करना पड़ा था ठीक है? तो सेकंड पार्ट भी एज इट इज़ है। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल हमने क्या करना है इसको ज्योमेट्रिक सीरीज़ में कन्वर्ट करना है ठीक है? सॉल्व में हम सबसे पहले अपना जो हमें गिवन होता है हम वो राइट करते हैं ठीक है? Three plus three three plus triple three plus up to so on to n terms ठीक है? अब क्या कर सकते हैं हम यहाँ पे थ्री कॉमन ले सकते हैं, इसमें से थ्री कॉमन ले लेंगे, यहाँ रह जाएगा one plus eleven plus one hundred and eleven plus up to so on to n terms. ये कहाँ तक जाएगा? एन टर्म्स तक। अब हमने क्या किया था इसके फ़र्स्ट पार्ट में नाइन से मल्टीप्लाई और डिवाइड किया था, इसमें भी एज इट इज़ करना है। थ्री एज इट इज़ आ जाएगा, नाइन से डिवाइड कर दिया हमने और यहाँ पे इसको नाइन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये बन जाएगा नाइन, ठीक है। ये plus ninety nine plus nine hundred ninety nine plus up to so on to n terms, तो ये कहाँ तक जाएगा? एन टर्म्स तक। अब ये क्या बन सकता है? थ्री वन ज़ा थ्री और थ्री थ्री ज़ा nine, one divide by three, और इसको नाइन को हम लिख सकते हैं टेन माइनस वन, इसी तरह प्लस नाइन्टी नाइन को hundred minus one plus triple nine को thousand minus one plus up to so on to n terms, ठीक है। अब हम क्या कर सकते हैं, इसमें से पॉजिटिव टर्म्स को सेपरेट कर लेते हैं और नेगेटिव को separate. Ten plus hundred plus thousand plus up to so on to n terms, कहाँ तक जाएगा? एन टर्म्स तक। अब हम नेगेटिव इन टर्म्स में से, ये नेगेटिव की टर्म्स है हमारे पास, ठीक है, माइनस वन, तो हम नेगेटिव कॉमन ले लेते हैं इसका और बाकी हम आ, लिख लेते हैं one plus one plus one plus up to so on to n terms, n terms तक जाएंगे, ठीक है। अब ए वन हमारे पास क्या है इसमें? टेन, और कॉमन रेशियो फाइंड करें, R is equal to A two divide by A one. Second में से फर्स्ट डिवाइड करें, सेकंड को डिवाइड करें फर्स्ट पे, ठीक है, तो hundred divide by ten cancel होगा तो यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारे पास? टेन। जब हमारे पास आर ग्रेटर देन वन होगा तब हम ये फार्मूला यूज़ करते हैं, S n is equal to A one R raised power n minus one divide by R minus one. अब यहाँ पे वैल्यूज़ पुट कर दें, एन हमारे पास एन ही है बिकॉज ये एन टर्म्स तक जा रहा है, ठीक है, तो ए वन की और आर की वैल्यू टेन पुट करेंगे इसमें और आगे इसको सिंप्लीफाई करेंगे।
One divide by three as it is यहाँ पे वैल्यू पुट कर देनी है हमने एन ठीक है ए वन और यहाँ पे आर था आर की हमारे पास वैल्यू टेन थी N as it is minus one divide by ten minus one minus N ये एन क्यों आया? वन हमारे पास जा रहा था एन टर्म्स तक, ठीक है, बाद में हमारे पास वन था minus one plus one plus up to one N terms तो यहाँ पे एन आ जाएगा बिकॉज़ वन एन टर्म्स तक जा रहा था, ठीक है। तो यहाँ पे एन आ जाएगा one divide by three ten ten raise to power N minus one divide by ten में से वन माइनस करेंगे तो नाइन माइनस एन। तो यहाँ तक भी आप कर सकते हैं इसको ये आंसर, ठीक है। और अगर आप आगे सॉल्व करना चाहते हैं तो नाइन को इस साइड पे ले आएँ, ठीक है, ten divide by nine, ten raise to power N minus one minus N. तो ये भी आ, सही है और ये भी सही है, यहाँ तक भी आप इसको स्टॉप कर सकते हैं। आई होप कि सेकंड पार्ट भी आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर कोई बात समझ नहीं आ रही तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।